Retina surgery के बाद नज़र आने की क्या GARANTEE रहती है? ये एक क्वेश्चन है जो हर एक पेशेंट के मन में रहता है कि मैं retina surgery करा तो रहा हूँ, बट मुझे कितनी नज़र आएगी, कब नज़र आएगी, क्या GARANTEE है कि मुझे दिखाई देगा। सो, आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि retina surgery के बाद आपकी नज़र बढ़ने के कितने चांस है और इसकी GARANTEE दी भी जा सकती है या नहीं। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। retina यानी आंख का पर्दा एक लेयर के फॉर्म में आंख की पिछली सतह पे मिलता है। ये आंख में जो लाइट पड़ती है उसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है और आंख की नस के थ्रू इसे ब्रेन तक पहुंचाता है, जिससे हमें दिखाई देता है। retina की बहुत सारी ऐसी बीमारियां होती हैं जिसके लिए हमें सर्जरी करनी पड़ती है। मोस्ट कॉमन इसमें होता है retina का डिटैचमेंट, यानी retina जो अपनी पिछले वाली लेयर से अटैच है वो अगर हट जाता है उसे हम कहते हैं retinal detachment. So retinal detachment की जो सर्जरी होती है आजकल बहुत एडवांस हो गई है। उसकी टेक्निक्स, उसके, आ, उसकी टेक्नोलॉजी, उसमें काफ़ी चेंजेस आए हैं और आजकल एक बहुत अच्छा प्रिडिक्टेबिलिटी हो गई है retina सर्जरीज़ की। कॉम्प्लिकेशंस होने के चांस लगभग ज़ीरो हो गए हैं। पहले retina surgery बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती थी, बड़े-बड़े इंस्ट्रूमेंट्स होते थे और उसमें 50% से ज़्यादा पेशेंट्स का विजन चला जाता था। बट आज की डेट में बिल्कुल उल्टा हो गया है। आजकल हम सही टाइम पे retina surgery अगर कर देते हैं सो मोर देन 90% पेशेंट्स का बहुत अच्छा विजन आता है। बट हर एक पेशेंट के मन में ये डाउट रहता है सर्जरी कराने से पहले कि इसमें मुझे नज़र कितनी आएगी और इसे क्या क्या GARANTEE है इसमें कि मेरी नज़र इम्प्रूव हो जाएगी। सो, एक अगर वर्ड में मैं आंसर करूं सो इसमें कोई GARANTEE नहीं दी जा सकती है कि रोशनी आपकी कितनी बढ़ेगी। एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हाँ आपकी रोशनी कितना बढ़ने का चांस है, बट कोई भी आपको सर्जन 100% अश्योर ये नहीं कर सकता है कि आपकी जितनी रोशनी पहले थी पूरी की पूरी 100% वो वापस आ जाए। अब ये सवाल आता है कि ऐसा क्यों है कि retina surgery में नज़र की GARANTEE नहीं दी जा सकती है। वो इसलिए क्योंकि retina एक बहुत ही सेंसिटिव स्ट्रक्चर होता है। retina में जो सेल्स होते हैं वो सारे ही बहुत स्पेशलाइज्ड, हाईली सोफिस्टिकेटेड न्यूरॉन्स होते हैं। ये न्यूरॉन्स जो बनते हैं ये सिर्फ जब आँख का डेवलपमेंट हो रहा होता है एम्ब्रियो स्टेज में, जब माँ के पेट में होते हैं, उसी स्टेज में होता है। ऑन बाय बर्थ ये सारे डेवलप हो जाते हैं।
फिर इसमें इनका नंबर इंक्रीज़ करने का कोई तरीका नहीं है। मतलब हम जितने retina के सेल्स के साथ पैदा हुए थे उतने ही सेल्स या उससे कम ही सेल्स लेके हमारी लाइफ निकलेगी। एक बार जो सेल्स डेड हो गए हैं उन्हें कोई चांस नहीं है वापस लाने का। न्यूरॉन्स हैं क्योंकि ये, और मेडिकल साइंस में कोई तरीका भी नहीं आया है जो डेड न्यूरॉन्स को रिप्लेस करा जा सके या उन्हें वापस ज़िंदा करा जा सके। सो ये एक मेन फैक्टर है जिसकी वजह से retina surgery में कभी भी GARANTEE नहीं दी जा सकती है कि आपकी रोशनी 100% वापस आ जाएगी। तो ऐसा क्यों होता है? रेटिना डिटैचमेंट में बेसिकली होता क्या है कि retina अपनी जगह से हट जाता है, इसकी वजह से उसका ऑक्सीजन सप्लाई, retina का जो अंदर का आधा हिस्सा है उसका ऑक्सीजन सप्लाई बंद हो जाता है। अब ये विद इन 24 आवर्स अगर रिज्यूम हो जाता है सो न्यूरोनल डेथ हम अवॉइड कर सकते हैं कि न्यूरॉन्स की डेथ नहीं होगी ऑक्सीजन सप्लाई ना होने के बावजूद। वो स्ट्रेस में रहते हैं, बट विद इन 24 आवर्स अगर वो अटैच हो जाता है retina तो फिर वो वापस अपनी फंक्शनिंग पे आ जाते हैं। ऐसे केसेस में 100% विजन आने के चांस बहुत अच्छे रहते हैं। बट कभी भी ऐसा नहीं होता है कि विद इन 24 आवर्स आपको पता चल जाए, रियलाइज़ हो जाए, आप अपने डॉक्टर से मिलें, वो retina स्पेशलिस्ट के पास आपको भेजें और आपका सर्जरी हो जाए। कुछ दिनों तो समझने में ही लग जाते हैं कि retina डिटैच हुआ है या कम दिख रहा है। बहुत बार तो हमारे पास महीनों महीनों बाद आते हैं पेशेंट्स कि एक आंख से दिख रहा था, दूसरी आंख में दिखना कम हो गया तो रियलाइज़ ही नहीं हुआ। So within twenty four hours attachment achieve करना अभी तक तो पॉसिबल नहीं रहा है। बहुत ही कुछ रेयर केस में, एक आध केस में ऐसा हुआ है तो उनका अच्छा विजन भी आता है। तो 24 आवर्स से ज़्यादा अगर टिश्यू को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, कुछ सेल्स डेड हो जाते हैं, वो डेड सेल्स वापस नहीं आएंगे। वो डेड सेल्स आपके retina के सेल्स हैं जो देखने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सो, वो डेड सेल्स को इवन पर्दा अटैच करने के बाद भी वो अलाइव नहीं होंगे। सो, उसकी वजह से कुछ नज़र में कमी तो उसी वजह से आ जाती है। सो, ये एक मेन रीज़न है कि retina के जो न्यूरॉन्स हैं वो ऑक्सीजन ना मिलने से डेड हो जाते हैं, इस वजह से पूरी रोशनी वापस आने का चांस नहीं रहता है। सेकेंड जो इसमें रीज़न रहता है वो रहता है इंडिविजुअल टिश्यू की सेंसिटिविटी अलग अलग होती है। हर एक पर्सन की बॉडी अलग है, हर एक पर्सन का retina अलग तरह से बिहेव करता है। वो डिपेंड करता है ना सिर्फ उसके ब्लड सप्लाई पे, उसकी हेल्थ पे, बट ये इस पे भी कि अंदर का जो विट्रस जेल है वो किस तरह बिहेव कर रहा है। retina के आगे एक जेल होता है जो अंदर आँख की पूरी आ, उसको फिल करके रखता है, विट्रस कैविटी को, इसे विट्रस जेल कहते हैं। ये जो विट्रस जेल है retina से बिल्कुल अच्छे से अटैच रहता है और समय के साथ वो retina से सेपरेट हो सकता है। अब ये जो जेल है, इस जेल को हम रिमूव करते हैं ड्यूरिंग सर्जरी, विट्रेक्टमी सर्जरी द्वारा।
और ये जो जेल है इसको 100% रिमूव करना पॉसिबल नहीं रहता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारा जो विट्रस जेल है आँख के पिछली सतह पे रहता है, लेंस के पीछे रहता है। यहाँ पे विट्रस जेल को रिमूव करने से डैमेज होने का चांस बहुत रहता है। सो इस जेल को हमें वहाँ पे छोड़ना पड़ता है। बीच का जितना पार्ट है उस जेल को हम क्लियर कर सकते हैं, retina के पिछले हिस्से से जो अटैच पार्ट है उसे क्लियर कर सकते हैं। सो उस वजह से आ, आगे जाके मेम्ब्रेन्स बनने के चांसेस रहते हैं, नए होल्स बनने के चांस रहते हैं। नए होल्स बनते हैं तो retina वापस डिटैच होने का चांस भी रहता है। मेम्ब्रेन्स बनने से retina श्रिंक हो सकता है। एक बार श्रिंक होता है तो फिर retina पे खिंचाव आता है, जिससे कि नए होल्स बन सकते हैं और वो retina को वापस अपनी जगह अटैच नहीं होने देते हैं। सो अनप्रडिक्टेबिलिटी रहती है retina surgery में, इसलिए कोई भी retina सर्जन आपको 100% GUARTEE के साथ सर्जरी के लिए नहीं लेगा। हमारा एफर्ट बेस्ट रहता है। अभी करंट टेक्निक्स टेक्नोलॉजी से 90-95% केसेस में हम बहुत अच्छा विजन दे पाते हैं, बट सभी केस अलग रहते हैं, सबका retina अलग रहता है, सबका टाइम ड्यूरेशन अलग रहता है, कितनी जल्दी हमारे पास आ रहे हैं पेशेंट्स। ऑन एन एवरेज हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं हमारी प्रैक्टिस में वो 5 टू 10 डेज़, 15 डेज़ के अंदर आ जाते हैं। ऐसे पेशेंट्स की अगर हम बात करें सो ऐसे केस में हम ऑलमोस्ट 90 टू 95% विजन उनका रिस्टोर कर पाते हैं करेक्ट समय पर ट्रीटमेंट लेने से। एक और प्रॉब्लम इसमें आती है कि मल्टीपल ओपिनियंस ली जाती हैं। ऑब्वियसली आँख का मामला है, सो सभी लोग बहुत केयरफुली अपना सर्जन सेलेक्ट करते हैं। सो उस केस में थोड़ा सा एक उसका काउंटर इफेक्ट हो जाता है कि टाइम निकल जाता है। टाइम एक सर्जन के पास जाते हैं, फिर दो एक दो दिन बाद दूसरे के पास, फिर तीसरे के बाद। सो इस वजह से प्रेशियस टाइम हमारा लॉस हो जाता है, जिसकी वजह से अल्टीमेटली खामियाना हमारे retina को ही भरना पड़ता है, हमारे सेल्स को भरना पड़ता है, जिसकी वजह से हमारी नज़र पूरी क्लियर नहीं होती है। सो, मेरी राय रहती है कि अगर आपको अपने सर्जन पे ट्रस्ट है, सो बिना डिले करे retina surgery आप कराएं। पर्दा जैसे ही हटा है उसे जल्दी से जल्दी अपनी जगह अटैच करवाएं, जिससे कि हीलिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो। हीलिंग का प्रोसेस स्टार्ट होगा तब जाके retina अपने फंक्शनिंग पे आएगा, तब उसमें इम्प्रूवमेंट आएगा। मेरा पर्सनली ओपिनियन रहता है कि एक बार हम retina surgery कर रहे हैं सो उसमें वो सारी प्रिकॉशंस के साथ करें, सारी चीज़ों के साथ करें कि retina वापस हटने का चांस ना रहे। इसीलिए हम ऑलमोस्ट सभी सर्जरीज़ में दो सर्जरीज़ कंबाइन करके करते हैं, जिसमें कि हम आ, अंदर से भी सर्जरी करते हैं जिसे हम विट्रेक्टमी सर्जरी कहते हैं एम आई वी एस टेक्निक से, और बाहर से भी सर्जरी करते हैं जिसे हम स्क्लेरल बकल कहते हैं। सो उससे एक एडिशनल एक तरह से हमें इंश्योरेंस रहता है हमारा कि आँख का जो पर्दा अटैच हुआ है उसका वापस हटने का चांस बहुत बहुत कम रहता है। हमारी प्रैक्टिस में ऑलमोस्ट वन से टू परसेंट केसेस ही होंगे ऐसे जिनका retina वापस हटा है और उसके लिए वापस सर्जरी करनी पड़ी हो। ऐसे केसेस में सर्जरी करी जाती है और retina most of the cases में वापस अटैच हो जाता है। सो करेक्ट टाइम पे ट्रीटमेंट करना, करेक्ट सर्जरी चूज़ करना, करेक्ट सर्जन चूज़ करना, ये सब चीज़ें इन्वॉल्व रहती हैं एक retina के सर्जरी के बाद विजन आने में। एक और चीज़ रहती है retina surgery के बाद विजन आने में कि ऑयल डाला गया है या गैस। तो ऑयल अगर डालते हैं सो ऑयल की वजह से टेम्प्रेरी धुंधलापन आता है, बट ऑयल को जब निकालते हैं मिनिमम थ्री मंथ्स के बाद, थ्री टू सिक्स मंथ्स का टाइम होता है, तो उसके बाद फिर फाइनल विजन इंप्रूवमेंट आता है। तब तक ऑयल की वजह से टेम्प्रेरी धुंधलापन ही रहता है। यदि गैस डाली है तो गैस जब तक रहती है आँख में तब तक बहुत धुंधला दिखता है। एक से डेढ़ महीने एवरेज टाइम रहता है गैस का अंदर रहने का। सो उतने टाइम तक काफ़ी धुंधला दिखाई देता है, इमीडिएटली नज़र इम्प्रूव नहीं होती है। और तीसरी चीज़ होती है cataract की। कभी कभी retina surgery की वजह से या फिर अपने आप ही retina surgery के बाद cataract जो है आँख का लेंस जो है वो सफ़ेद होने लगता है। सो, ऐसी कंडीशन में भी रोशनी तब तक पूरी नहीं आएगी जब तक cataract को रिमूव करके दूसरा लेंस नहीं डाला गया हो। सो, ये कुछ फैक्टर्स थे और ये एक वीडियो था जिसमें कि हम डिस्कस कर रहे थे कि क्यों हम ऐसा होता है कि GARANTEE नहीं दे सकते हैं। retina का हम स्ट्रक्चर ठीक कर सकते हैं, स्ट्रक्चर को हम वापस अपनी जगह अटैच कर सकते हैं। डिटैच है तो अटैच करें, मैकुलर होल है तो उसके आसपास मेम्ब्रेन पील कर दें, ब्लीडिंग है तो उसको क्लियर कर दें। तो स्ट्रक्चर को हम नॉर्मलाइज कर सकते हैं, बट फंक्शन जो है वो हर एक इंडिविजुअल का अलग होता है। हर एक बॉडी अलग होती है, हर एक ह्यूमन अलग होता है, सबके जेनेटिक्स अलग होते हैं। सो फंक्शन पे आने का हर एक पर्सन का अलग अलग कोर्स रहता है, बट समय पर करी गई सर्जरी, सही तरह से करी गई surgery, more than 90% vision आने का चांस बहुत अच्छा रहता है ऐसे केसेस में। सो, यही था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आंखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।